नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आपके अपने channel Ankit Verma all H P notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 9 अक्टूबर 2021 की हिमाचल प्रदेश की टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all H P notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। शुरू करते हैं आज की टॉप टेन ताज़ा खबरें। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक कमेंट बॉक्स में कमेंट नहीं किया है तो कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आप हिमाचल प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट से इस वीडियो को देख रहे हैं। तो चलिए वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आज की जो पहली ताज़ा खबर Breaking News है, हिमाचल बिजली बिल न भरने पर 10 विधायकों को नोटिस, चार से छः महीने का नहीं किया भुगतान। तो हिमाचल प्रदेश में बढ़ती महँगाई से लगता है आम जनता ही नहीं विधायकों की जेबें भी खाली हो गई हैं। इसका अंदाज़ा इसी से लगता है कि बिजली बिल न भरने पर विद्युत बोर्ड ने प्रदेश के 10 विधायकों को नोटिस जारी कर दिया है। अगर 15 दिनों के भीतर बिल नहीं चुकाया तो उनके बिजली कनेक्शन अस्थायी तौर पर काट दिए जाएँगे। बोर्ड के उच्चाधिकारियों के मुताबिक विधायकों के आवासीय मकान में पिछले चार से छः महीने के बिजली बिलों का भुगतान नहीं किया गया है। अगली न्यूज़ आपके सामने, हिमाचल उपचुनाव वीरभद्र परिवार के पास अट्ठाईस दशमलव चौबीस करोड़ के करीब चल रही अचल संपत्ति 9 करोड़ ईडी से अटैच। तो प्रतिभा सिंह के नाम कुल बाईस दशमलव पचास करोड़ की संपत्ति है। इसमें एक लाख नगद, विभिन्न बैंकों में करीब 21 एफडीआर और अकाउंट हैं। तीन हज़ार सॉरी तीन तीन हज़ार छः ग्राम जो है आभूषण और एक करोड़ के हीरे मोती के अलावा म्यूचुअल फंड में भी पैसा निवेश किया है। स्वर्गीय वीरभद्र सिंह के नाम दो करोड़ और परिवार के पास तीन दशमलव पाँच करोड़ की संपत्ति है। अगली न्यूज़ आपकी राजनीति, रात तक गोविंद को मनाते रहे मुख्यमंत्री, सुबह अनुराग के कहने पर माने, नड्डा ने कृपाल से की दो बार बात। तो हिमाचल प्रदेश में उपचुनाव से पहले तीनों विधानसभा सीटों से जो है बगावत के सुर उठने के बाद मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर बुधवार रात आधी आधी रात तक जो है शुक्रवार को रूठों को मनाते रहे। अर्की में गोविंद राम शर्मा को मनाने में केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने भी मदद की। अर्की में रुष्ट हुए गोविंद राम शर्मा और पूर्व मंत्री नगीन चंद्र की बेटी आशा परिहार को मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने अपने सरकारी निवास ओक ओवर शिमला बुलाया। उन्हें 12 बजे तक मनाते रहे। उधर फतेहपुर से टिकट न मिलने से नाराज चल रहे कृपाल परमार को राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने गुरुवार और फिर शुक्रवार को खुद फोन कर मनाने का प्रयास किया।
अगली न्यूज़ आपकी, मंडी उपचुनाव में आसान नहीं भाजपा कांग्रेस की राह, सुखराम परिवार की चाल पर निगाहें हैं। तो मंडी में आश्रय शर्मा वरिष्ठ कांग्रेस नेता कौल सिंह ठाकुर के खिलाफ सोशल मीडिया में जमकर भड़ास निकाल रहे हैं। महेश्वर सिंह और अनिल शर्मा भाजपा की परेशानी बढ़ा सकते हैं। उपचुनावों में सुखराम परिवार की चाल पर सबकी निगाहें टिकी हैं, क्योंकि अब तक ना तो आश्रय शर्मा कांग्रेस के कार्यक्रमों में दिखे हैं, ना ही अनिल भाजपा के साथ मैदान में उतरे हैं। अगली न्यूज़ आपकी, उपचुनाव शाह या राजनाथ आएँगे हिमाचल के मंडी, मोदी को भी बुलाने की तैयारी। तो हिमाचल प्रदेश के मंडी संसदीय क्षेत्र में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की जो है जनसभा होगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी प्रचार में बुलाने की तैयारी है, मगर उनके आने पर अभी संशय है। अगली न्यूज़ आपके सामने, कोरोना हिमाचल में दो संक्रमितों की मौत, एक सौ उनानवे नए पॉजिटिव, जाने सक्रिय केस। तो हिमाचल प्रदेश में कोरोना के एक्टिव मामलों का आंकड़ा जो है 1402 पहुँच गया है। प्रदेश में अब तक जो है 3680 कोरोना पॉजिटिव मरीजों की जो है मौत हो चुकी है। अगली न्यूज़ आपकी, हिमाचल स्कूलों में कमरे की क्षमता देखकर ही कक्षा में बैठाए जाएँगे पचास फीसदी विद्यार्थी, इन गतिविधियों पर रहेगी रोक। तो हिमाचल प्रदेश में 11 अक्टूबर से आठवीं से बारहवीं कक्षा के विद्यार्थियों के लिए रोजाना खुलने जा रहे स्कूलों में कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए शिक्षा विभाग ने एसओपी जारी कर दी है। स्कूल के कमरे की क्षमता अनुसार पचास फीसदी विद्यार्थियों को ही एक कक्षा में बैठाया जाएगा, शेष विद्यार्थियों की क्लास दूसरे कमरे में लगाई जाएगी। प्रार्थना सभा, खेलकूद सहित एकत्र होने वाली अन्य गतिविधियों पर जो है रोक रहेगी। लंच ब्रेक और आने जाने का समय कक्षावार अलग अलग होगा। अगली न्यूज़ आपकी, उपचुनाव के लिए अंतिम दिन पंद्रह प्रत्याशियों ने भरा नामांकन, मैदान में अब चौबीस प्रत्याशी। तो हिमाचल प्रदेश के संसदीय क्षेत्र मंडी और अन्य तीन विधानसभा क्षेत्रों में होने वाले उपचुनाव नामांकन के अंतिम दिन शुक्रवार को पंद्रह प्रत्याशियों ने पर्चे दाखिल किए। मंडी संसदीय क्षेत्र से कांग्रेस प्रत्याशी प्रतिभा सिंह के ने जो है नामांकन पत्र भरा। कांग्रेस की सुंदर सिंह ठाकुर, राष्ट्रीय लोक नीति पार्टी अंबिका श्याम, भारतीय जनता पार्टी से प्रियंका शर्मा ने सुभाष मोहन और अनिल कुमार ने निर्दलीय पर्चा भरा। अगली न्यूज़ आपकी, हिमाचल उपचुनाव भाजपा ने गोविंद और कृपाल तो मनाए पर बगावत पर चेतन ने निर्दलीय भरा पर्चा। तो चेतन बरागटा आज़ाद उम्मीदवार के रूप में भाजपा और कांग्रेस के प्रत्याशियों को चुनौती देंगे। भाजपा ने अर्की से पूर्व विधायक गोविंद राम शर्मा और फतेहपुर से पूर्व राज्यसभा सांसद कृपाल परमार को मना लिया है। वहीं मंडी में कांग्रेस टिकट पर पूर्व सांसद एवं पूर्व सीएम दिवंगत वीरभद्र सिंह की पत्नी प्रतिभा सिंह, जुब्बल कोटखाई में कांग्रेस से रोहित ठाकुर, भाजपा से नीलम सरीक, फतेहपुर में भाजपा से बलदेव ठाकुर और अर्की में भाजपा से रतनपाल सिंह ने नामांकन भरे।
अगली न्यूज़ आपकी कोरोना मंडी, अर्की और फतेहपुर में लोगों की रैंडम सैंपलिंग करवाएगा विभाग। तो हिमाचल प्रदेश के उपचुनाव के चलते जिस तरह से लोगों की भीड़ उमड़ रही है, उससे कोरोना संक्रमण की आशंका बन गई है। स्वास्थ्य विभाग के लिए यह भीड़ चिंता का विषय बन गई है। विभाग ने मंडी, अर्की, जुब्बल, कोटखाई और फतेहपुर में लोगों की रैंडम सैंपलिंग के निर्देश जो है दिए हैं। अगली न्यूज़ आपकी जुब्बल, सीएम जयराम बोले, नजर नहीं आ रहे कुछ कार्यकर्ता, नाराजगी दूर करेंगे, चेतन से बातचीत जारी। तो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि अपने गृह क्षेत्र से अधिक काम उन्होंने जुब्बल कोटखाई विधानसभा क्षेत्र के लिए किए हैं। जुब्बल में नीलम सरई के नामांकन के बाद जनसभा में मुख्यमंत्री ने कहा कि आज इस पंडाल में अधिकांश कार्यकर्ता नजर नहीं आ रहे हैं। उन्होंने आग्रह किया कि संगठन के लिए मिलकर काम करें। नीलम सरई को टिकट हाईकमान ने दिया, आला कमान के निर्णय पर सभी को चलना पड़ता है। उन्होंने कहा कार्यकर्ताओं की नाराजगी से पार्टी को नुकसान होना स्वाभाविक है। अगली न्यूज़ आपकी चिकित्सकों का बड़ा खुलासा, लाहौल में छोटी उम्र में आँखों को लग रही तेज धूप की नज़र। तो हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति के बच्चों को नज़रें छोटी उम्र में ही कमज़ोर हो रही हैं। इसका कारण है तेज धूप में बाहर निकलना। एम्स बिलासपुर की ओर से केलांग के काजा में लगाए स्वास्थ्य शिविर में चिकित्सकों ने यह खुलासा किया है। अगली न्यूज़ आपकी एचपीयू शिमला पीजी में खाली रह गई कई सीटें, विश्वविद्यालय ने फिर मांगे आवेदन। तो विश्वविद्यालय में पीजी की कई सीटें खाली रह गई हैं। इन सीटों के लिए विश्वविद्यालय को आवेदक ही नहीं मिल पा रहे हैं। खाली सीटों को भरने के लिए एचपीयू ने फिर से आवेदन मांगे हैं। अभ्यर्थी अठारह अक्टूबर तक आवेदन जो है कर सकते हैं। अगली न्यूज़ आपकी रिकवरी से बचना है तो नहीं मिलेगा एरियर, चुनाव खत्म होते ही नए वेतन आयोग पर होगा फैसला। तो हिमाचल में चार दशमलव पंद्रह लाख कर्मचारियों और पेंशनरों को नया वेतन आयोग चुनाव आचार संहिता खत्म होते ही मिल जाएगा। जिस तरह से वित्त विभाग में तैयारियां चल रही हैं, उससे यही लगता है कि दिवाली के एकदम बाद यह घोषणा सरकार कर सकती है। अगली न्यूज़ आपके सामने, दूसरे नवरात्र पर पाँच पचपन हज़ार चार सौ नब्बे श्रद्धालुओं ने लगाई मां के दर की हाजिरी, शक्तिपीठों में चढ़ा चौबीस दशमलव तिहत्तर लाख का चढ़ावा। अगली न्यूज़ आपकी होमगार्ड के दल ने धौलाधार की मनु पीक पर फहराया तिरंगा। तो दसवीं वाहिनी हमीरपुर के ग्यारह सदस्यीय पर्वतारोही दल ने फतेह की पंद्रह हज़ार दो सौ पचास फुट की ऊंची चोटी। अगली न्यूज़ आपकी सुजानपुर के भटलंबर में घास लाने गई दो दोनों पर झपटा काल। तो ग्राम पंचायत बजरोल के तहत आने वाली दुधला भटलंबर गांव की मां बेटी की रंगड़ों के काटने से मौत हो गई। गत बुधवार को इन दोनों को रंगड़ों ने काटा था। अगली न्यूज़ आपकी कि एक दिन दो एग्जाम दुविधा में उम्मीदवार। तो हिमाचल प्रदेश में जो है सतारह अक्टूबर को होगी नौणी यूनिवर्सिटी की field assistant staff selection commission की क्लर्क की परीक्षा, शिकायत के बाद भी नहीं निकला समाधान। अगली न्यूज़ आपकी कि सोमवार से रेगुलर स्कूल आएंगे आठवीं से बारहवीं कक्षा तक के छात्र, सरकार ने जारी की अधिसूचना।
अगली न्यूज़ है आपकी कि निजी क्लिनिक में खांसी की दवाई लेने आई महिला को की जो है इंजेक्शन लगाने के बाद हुई मौत, आपराधिक मामला दर्ज। बिलासपुर से न्यूज़ है। अगली न्यूज़ आपकी, सेरी उटी मार्ग पर कार दुर्घटना में महिला की मौत, पति पति व बेटा घायल। तो डिस्ट्रिक्ट चंबा से न्यूज़ है। अगली न्यूज़ है आपके सामने, मुकेश अग्निहोत्री ने सीएम जयराम पर साधा निशाना, कहा हम बोलने के लिए आए हैं, बोलेंगे और जीतेंगे। अगली न्यूज़ है आपकी, सुसाइड युवती ने रामशिला पुल तो युवक ने भूतनाथ पुल से ब्यास नदी में लगाई छलांग। डिस्ट्रिक्ट कुल्लू से मामला है। तो दोस्तों ये थी आज 9 अक्टूबर 2021 की हिमाचल प्रदेश की आज की टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all H P notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।